नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बावत। हम बात कर रहे थे संस्कृत व्याकरण के संदर्भ में और अब बात करते हैं कारक में आगे की प्रक्रिया में जो कारक बचे हैं उनको देखते हैं। तो अब देखते हैं अपादान कारक के संदर्भ में, इसकी परिभाषा की बात कर लेते हैं। धूमपाये अपादानम यानी अर्थात अपाय यानी सति यद ध्रुव तस्य अपादान संज्ञाम भवति, संज्ञा भवति, अर्थात किसी वस्तु या व्यक्ति के अलग होने में जो कारक स्थिर होता है, अलग होने में जो कारक स्थिर होगा, जिससे वस्तु अलग होती है, जिससे वस्तु अलग होती है, याद रखना, जिससे वस्तु अलग होती है उसकी अपादान संज्ञा होती है, अर्थात उस शब्द को अपादान कारक कहा जाता है। अपादाने पंचमी, अपादान में कौन सी होती है? पंचमी होती है। अपादाने पंचमी विभक्ति भवति, अर्थात अपादान कारक में पंचमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। जैसे वृक्षात् पत्रम पतति, वृक्षात् पत्रम यानी वृक्ष से क्या गिरता है? पत्ता गिरता है। नृप ग्रामाद आगच्छति, राजा गांव से आता है। बालक गृहात् आगच्छति, बालक घर से आता है। अहम विद्यालयात् आगच्छामि, आगच्छामि, मैं विद्यालय से आता हूँ। ऊपर कहे गए चारों उदाहरणों में क्रम से वृक्ष, ग्राम, गृह और विद्यालय स्थिर कारक हैं और इनमें जो है क्रम से पत्रम, नृप, बालक कौन गिरता है, जो गिरता है उसमें आएगी। ठीक है, अहम अलग हो रहे हैं यानी कि जो अलग हो रहा है उसमें आएगी, अलग हो रहे हैं। वृक्ष, ग्राम, गृह, विद्यालय की अपादान संज्ञा कारक, जो अपादान कारक संज्ञा नाम होने से इसमें जो कौन सी विभक्ति आएगी? पंचमी आएगी। ठीक है, अगली बात करते हैं संबंध कारक के संदर्भ में। संबंध कारक को भी देख लेते हैं साथ साथ में। संबंध कारक संस्कृत में संबंध कारक को कारक नहीं माना गया है, जबकि हिंदी में संबंध कारक को कारक स्वीकार किया गया है। इसका कारण ये है कि संबंध कारक में जो है, देखिएगा, हिंदी में तो संबंध कारक को कारक स्वीकार किया गया, लेकिन संस्कृत में संबंध कारक को कारक नहीं माना गया। कारण क्या बताया? संबंध में कर, कर्ता संज्ञा का क्रिया के साथ संबंध व्यक्त नहीं होता, अपितु संज्ञा अथवा सर्वनाम के साथ केवल संबंध ही प्रकट होता है। संस्कृत में कारक उसे ही कहा जाता है जिसका क्रिया से क्या हो, सीधा संबंध हो, केवल संबंध ही प्रकट होता है। सीधा संबंध क्रिया से नहीं होने के कारण संस्कृत में क्या हो गया, इसको शामिल नहीं किया गया कारकों में। ठीक है, संज्ञा अथवा सर्वनामों का यह संबंध मुख्य रूप से चार प्रकार का है। स्वाभाविक संबंध, बालकस्य क्रीडनम, बालक खेलता है, क्या करता है बालक? खेल देता है, खेलता है। जन्य जन्य भाव, जन्य जन्य जन्य, देखिए जन्य जनक भाव संबंध, जैसे मातु तन्या माता की पुत्री। अवयवी भाव संबंध, शरीर जैसे शरीर से अंगानी शरीर के अंग। स्थान देश भाव संबंध, ठीक है, भाव संबंध, जैसे नगर से आपणम, नगर का बाजार। हिंदी में संबंधवाचक शब्दों के साथ रा, री, रे, का का की शब्दांश जुड़े रहते हैं। संस्कृत में इस संबंध में जो है वाक्य में षष्ठी विभक्ति द्वारा व्यक्त किया जाता है। जैसे रामस्य पिता श्री दशरथ आसीत, राम के पिता श्री दशरथ थे। सीता रामस्य पत्नी आसीत, सीता राम की पत्नी थी। ठीक है, द्रौपदी अर्जुन से भार्या आसीत, द्रौपदी अर्जुन की पत्नी थी। विद्या सर्वस्य धनम अस्ति, विद्या सबका धन है। गोपाद अस्वस्थ अस्ति, गाय का पैर अस्वस्थ है। मृतिकाय मृतिकाय मृतिकाया शकुंत अस्माकम अस्ति, मिट्टी का पक्षी, मिट्टी का पक्षी हम देखिए मिट्टी का पक्षी हमारा है। ठीक है, ये हो गया। तो अब रहा अधिकरण और संबोधन। अधिकरण और संबोधन को अगले वीडियो में देखेंगे। आपसे निवेदन, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।